चीन की नजर हिंद महासागर पर है वो नजरे गड़ाए बैठा है तभी चीन को घेरने के लिए भारत ने चोतर्फा तयारी तेश कर दी है भारत के राष्ट्य सुरक्षा सलाकार अजीज दोभाल ने हिंद महासागर में भारत के पड़ोसी देशों के बीज सयोग बढ़ाने का आहवान किया है ताकि समुद्री आतंकवाद समेच साज़ा सुरक्षा चुनोतियों का सामना किया जा सके दोभाल ने अब राष्ट्य सुरक्षा सलाकार अस्तर के कॉलम्बो सुरक्षा कॉनक्लेप में अब मौरश्यस को भी शामिल कर लिया है मानदा रहा है कि भारत इसके जरिए हिंद महासागर में एक नया क्वारड बना रहा है मालदीव के उचयोग ने ट्वीट करके बताया कि डुभाल ने हिंद महासागर के जरिये जुर्य देशों के बीच सहयों को भाया जाए जिससे सुरक्षा चुनोतियों का सामना किया जा सके माल्दीव में हो रहे दो दिन के इस समेलन में भारत शिरंका माल्दीव, मौरिश्यस, बांगलादेश और सेशल्स के एनेसे और प्रतनिधियों ने हिस्ता लिया सम्मेलर में माल्दीव की रक्षा मंतरी मार्या दिदी ने माल्दीव की ओर से सामना की जा रहे शेत्रे सुरक्षा चिंदाओं की ओर भी ध्यान दिलाया मार्या दिदी ने मौरिशस की सदस्ता का भी स्वागत किया माल्दीव की रक्षा मंतरी ने उम्मी जिताई है कि परवेक्षक स्रस्य जल्द ही सम्मेलन में शामिल होंगे कोलंबो सुरक्षा समेलन की स्थापना भारत शुलंका और माल्दीव के बीच सुरक्षा सहयोग के चार स्थम्बो के एक तुरिपक्षिय सुरक्ष धांचे के रूप में की गई थी, जिसमें समुदरी सुरक्षा, मानतस्करी, आतंकवाद का मुकाबला और साइबर सुरक्ष पिशले साल लवंबर में भारत मालदीव और शुलंकार ने हिंदमासागर शेत्र में अंतराश्ट्य वैपार सहित इसे सुरक्षित रखने के लिए दो दिवसिये समुद्रिय अभियान चलाया था, तिनों देशों की नौसेनाओं की जहाज और विमानों ने पहले कोलंबो सी क्योर्टी कॉंक्लेव फोकस्ट ऑपरेशन में हिस्सा लिया था, और अब ये कहा जा रहा है कि जब ये चारों देश एक साथ आ जाएंगे, तो ये एक नया क्वार्ड बनेगा, ये वो क्वार्ड होगा जो इस पूरे इलाके की रक्षा करेगा, और एक दूसरा क्वार्ड है जो कि चीन को वक्त वक्त पर जवाब देता रहा है